Hello dears, welcome to course Asha. हम कर रहे हैं एटॉमिक फिजिक्स। आज है लेक्चर चार, Concept Talk Modern Physics हम कर रहे थे, काफ़ी सारा काम कर चुके थे और काम को तेज़ी से बढ़ाते हुए आज लेक्चर फोर की बारी है। हम स्पेक्ट्रम वगैरह पे थोड़ी थोड़ी जानकारी ले चुके थे, ऑल्दो स्पेक्ट्रम वगैरह पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं आते हैं, या थ्योरी पार्ट है, थ्योरी पार्ट में बहुत कोई खास क्वेश्चन नहीं आ जाएंगे। और जो भी ओ टू का स्पेक्ट्रम कैसा होता है, एन टू का स्पेक्ट्रम कैसा होता है, सी ओ टू का स्पेक्ट्रम कैसा होता है, फिजिक्स का हिस्सा नहीं है ये। इलेवेंथ में जो हम एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़ा करते थे केमिस्ट्री में, वहाँ पे ये क्वेश्चन स्कूल लेवल पे आ जाया करते थे। अभी फिलहाल हमारे जेईई मेंस के अंदर ऐसा कुछ आने वाला नहीं है। लाइन स्पेक्ट्रम, कॉन्टिन्यूअस, बैंड, ये सब हम लोग पढ़ चुके थे लास्ट लेक्चर में, थोड़ा बहुत डिस्कशन कर लिया था इनका, and that is enough for the spectrum part. आज हमें करना है effect of motion of nucleus, यहाँ से हम शुरू करेंगे और फिर एक्सरे को छूते हुए आज का लेक्चर ख़त्म करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को, atomic physics lecture four, concept talk. Let's get started with the concepts. कहानी क्या है, आज का जो मोटिव है, आज का जो एम है वो ये है कि न्यूक्लियस को अभी तक हम मान रहे थे कि एक बढ़िया सा अपना न्यूक्लियस है, हैवी सा, और इसके चारों तरफ सर्कुलर पार्ट, सर्कुलर ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है। ढेर सारे इलेक्ट्रॉन नहीं है ये, एक ही इलेक्ट्रॉन की अलग-अलग समय पर पिक्चर बनाई जा रही है। डू नॉट कंसीडर कि बहुत सारे इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि हम पढ़ रहे थे बोर मॉडल, और बोर मॉडल में हमेशा एक ही इलेक्ट्रॉन हुआ करता है। ठीक, हम ये मान रहे थे कि न्यूक्लियस बहुत हैवी है, हैवी होने के साथ ये रेस्ट पर है। ठीक, अभी तक ये मान के चल रहे थे, मगर रियलिटी ये है कि न्यूक्लियस इज नॉट हिंज्ड, किसी ने पकड़ तो नहीं रखा न्यूक्लियस को, न्यूक्लियस कैन मूव। अब न्यूक्लियस अगर खुद मूव कर सकता है तो अगर इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस अट्रैक्ट कर रहा है तो न्यूक्लियस को इलेक्ट्रॉन अट्रैक्ट कर रहा है, तो कॉमन सेंस है कि न्यूक्लियस को भी थोड़ा बहुत मूव करना चाहिए, बिल्कुल करते हैं। रियलिटी ये होती है जैसे स्टार एंड प्लैनेट सिस्टम के अंदर स्टार और उसके प्लैनेट का जो कॉमन सेंटर ऑफ मास है वो कहीं बीच में होता है, और सन भी इस कॉमन सेंटर ऑफ मास के चारों तरफ रिवॉल्व कर रहा होता है, और प्लैनेट भी इसी कॉमन सेंटर ऑफ मास के चारों तरफ रिवॉल्व कर रहा होता है। रियलिटी ये होती है। पर सच्चाई ये है कि सन छोटे मोटे प्लैनेट्स के मुकाबले में इतना भारी है कि कॉमन सेंटर ऑफ मास ये बाहर लाई ना करके सन के अंदर ही लाई करता है, जिसकी वजह से सन के मोशन का कोई बहुत बड़ा इफेक्ट समझ नहीं आता। बट रियलिटी ये है कि वो होता ज़रूर है। इसी प्रकार हमारा जो न्यूक्लियस है वो इलेक्ट्रॉन के कंपैरिजन में बहुत हैवी है, तो न्यूक्लियस का मोशन कोई खास इफेक्ट उसको दिखाई नहीं देता है, लेकिन न्यूक्लियस का मोशन होता ज़रूर है। तो क्या न्यूक्लियस में भी ऐसा ही ग्रेविटेशन टाइप होगा? बिल्कुल ऐसा ही होता है। इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस का कॉमन सेंटर ऑफ मास के अबाउट न्यूक्लियस एंड इलेक्ट्रॉन दोनों रिवॉल्व करते हैं। ठीक, तो चलो एक अच्छी सी पिक्चर बनाते हैं और काम करते हैं। देखो कैसे, आ, मैं यहाँ पे न्यूक्लियस बना लेता हूँ और यहाँ बना लेता हूँ अपने नन्हे से इलेक्ट्रॉन को। जेड ई प्लस चार्ज और ई माइनस चार्ज। ये क्या किया आपने? कुछ नहीं, जेड ई मतलब नॉट नेसेसरी हम हाइड्रोजन की ही बात करें, लेकिन इलेक्ट्रॉन एक ही होना चाहिए। हाइड्रोजन लाइक एटम की बात हो रही है, बोर एटम है ये सब जो हम पढ़ रहे हैं, ये ये ठीक है, ये आर डिस्टेंस पे दोनों हैं। अच्छा, दोनों के centre of mass is R distance पे, और ऑल्दो सेंटर ऑफ मास बोलने का कोई बहुत बड़ा लॉजिक नहीं है क्योंकि न्यूक्लियस बहुत नन्हा सा पार्टिकल, इलेक्ट्रॉन उससे भी नन्हा पार्टिकल है, तो उनका सेंटर ऑफ मास क्यों ढूंढोगे, तो कह दो कि आर दूरी पे कोई दिक्कत नहीं। अब इनका सेंटर ऑफ मास कहाँ होगा, लेट्स कंसीडर कि सेंटर ऑफ मास जो है वो यहाँ पर मिल रहा है कहीं, जो कट लगाया है, this is the location of centre of mass. क्या इतनी दूर होगा न्यूक्लियस से? नहीं नहीं, इतनी दूर नहीं होगा, लेकिन हमने क्या किया है कि आसानी से, खूबसूरती से, प्यार मोहब्बत से दिख सके, क्योंकि मैं कंसीडर करना है अभी न्यूक्लियस के मोशन को, तो सेंटर ऑफ मास को इनफ दूरी बनाया है ताकि सेंटर ऑफ मास का इफेक्ट दिखाई दे। न्यूक्लियस से सेंटर ऑफ मास की दूरी ये है जिसको मैं आर वन बोल रहा हूँ, और इलेक्ट्रॉन से सेंटर ऑफ मास की दूरी ये है जिसको मैं are to बोल रहा हूँ। क्लियर है? एकदम सिंपल, छोटा, सरल, टिकाऊ। तो अगर मैं आर वन की वैल्यू लिखना चाहूँ तो सेंटर ऑफ मास वाले चैप्टर में ये लिखना हमने सीखा था, M two R upon M one plus M two, है ना। तो हम लिखेंगे इलेक्ट्रॉन का mass into R upon M one plus M two का मतलब mass of nucleus plus mass of electron. इसी प्रकार से अगर मैं are to लिखना चाहूँ तो इसकी वैल्यू लिखूंगा mass of nucleus into R upon mass of nucleus plus mass of electron. This is the value of R one and R two. पूछा जाए तो डायरेक्टली सेंटर ऑफ मास वाला कंसेप्ट अप्लाई कर दीजिए, और ये फॉर्मूला हम लोगों ने सीखे हुए हैं, ठीक है। Do not consider कि कोई बाहर की बात है। खैर बढ़ जाइए आगे, इसकी पिक्चर बना के दिखाइए कि सीन क्या हो रहा है। सीन ये है बेटा, देखो ये अपना न्यूक्लियस है जिसको मैं कह रहा हूँ प्लस जेड ई चार्ज लेके बैठा है, और इससे मैं इसको ऐसे कर दूं जरा और फिर एक लाइन ड्रॉ करूं यहाँ पे ऐसे, ये ठीक है। यहाँ पे कहीं मेरा इलेक्ट्रॉन हुआ करता था, इधर मैं इसको गोल गोल कर दूं, थोड़ा गोल, हाँ मोटा कर दूं, इलेक्ट्रॉन दिखाई देगा। ये मेरा इलेक्ट्रॉन हुआ करता है। सेंटर ऑफ मास कहाँ लाई कर रहा है? सेंटर ऑफ मास यहाँ लाई कर रहा है। This is the centre of mass, common centre of mass है ना, सेंटर ऑफ मास। हो क्या रहा है वो देखो, जो हमारा न्यूक्लियस है वो इसे सेंटर ऑफ मास को सेंटर मानकर सर्कल में घूम रहा है। ध्यान रखना एलिप्स नहीं बना रहा हूँ, ये लेटा हुआ प्लेन है, मतलब हॉरिजॉन्टल प्लेन की बात करने लग गया हूँ, ठीक है ना। टेढ़ा सा डायग्राम है, ये सर्कुलर ऑर्बिट है पर वो हॉरिजॉन्टल में है, इसलिए आपको थोड़ी टेढ़ी दिखाई दे रही है ये। अब इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है? इलेक्ट्रॉन भी यही काम कर रहा है, इसे ही सेंटर मानकर। बड़ी सी ऑर्बिट बना लें इसकी, ये ये है ना, हम्म, ये अपना इलेक्ट्रॉन साहब हैं, इनकी ऑर्बिट का कलर चेंज कर दें और ये भी कर दें। ये इलेक्ट्रॉन की ऑर्बिट है, कोई परेशानी इसमें किसी को नहीं, कोई दिक्कत नहीं। अब न्यूक्लियस साहब जो हैं, मैं इसमें कलर चेंज कर लूँ पहले तो कलर सेम हो जाएगा वरना। न्यूक्लियस साहब जो हैं वो यहाँ चक्कर मार रहे हैं इस पर, देखो गौर से, ये चक्कर मार रहे हैं इस पर, तो किसी समय पर यहाँ हो जाएँगे, मान लो किसी इंस्टेंट पे न्यूक्लियस यहाँ है और इलेक्ट्रॉन मूव करते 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 यहाँ आ गया, तो होगा क्या, इन दोनों को आप मिला लीजिए जो सेंटर ऑफ मास से लाइन जा रही हो, ये मोशन चलता रहेगा, न्यूक्लियस इस तरफ और इलेक्ट्रॉन इस तरफ। This is what the picture of motion of nucleus and electron about their common centre of masses. अब ये कहानी चलती रहेगी, इलेक्ट्रॉन है, ये न्यूक्लियस है, किसी समय पर यहाँ आ जाएँगे, किसी समय पर इलेक्ट्रॉन यहाँ हो जाएगा, तो फिर उनको ऐसे मिला लीजिए जो सेंटर ऑफ मास से लाइन पास हो रही हो, और न्यूक्लियस हमारा आगे की तरफ जा रहा होगा और इलेक्ट्रॉन इस पोजीशन से और आगे की तरफ जा रहा होगा, and this is the picture कि वो कैसे रिवॉल्व हो रहे हैं, ठीक है ना। मैंने सेंटर ऑफ मास को काफ़ी दूर बना दिया है न्यूक्लियस के, बट रियलिटी ये है कि सेंटर ऑफ मास न्यूक्लियस के बहुत करीब होता है, क्योंकि न्यूक्लियस इलेक्ट्रॉन के कंपेरिजन में बहुत मैसिव है, ठीक है ना। क्या बात कर रहे हो, ये अजीबोगरीब बात, इतना मैसिव है उसके बाद भी कंसीडर कर रहे हो, करना पड़ता है। ऑल्दो हम अपनी कैलकुलेशन में अपने सिलेबस के अंदर नहीं कर रहे हैं, ना करेंगे, लेकिन अगर पूछ लिया जाए कि हाँ भाई इफेक्ट होता है कि नहीं होता, हाँ बिल्कुल होता है, ठीक है। अब देखो, सेंटर ऑफ मास वाले ही चैप्टर में एक कंसेप्ट पढ़ा था रिड्यूस्ड मास का, और रिड्यूस्ड मास का कंसेप्ट ये था कि जब भी कभी दो सिस्टम का सेंटर ऑफ मास कॉमन हो और दोनों किसी एक सेंटर ऑफ मास के अबाउट घूम रहे हों या चल रहे हों, तो हम क्या करें, किसी एक पार्टिकल पर बैठ जाएँ और उसको रेस्ट पर कर लें, और रेस्ट पे करने के बाद दूसरे को एनालाइज करें। और एनालाइज करने में ऐसा होता था कि दूसरे पार्टिकल का कॉमन सेंटर ऑफ मास, वो सॉरी रिड्यूस्ड मास लिख लिया करते थे। ये मेरा जेड ई है जिसको मैं न्यूक्लियस बोल रहा हूँ या एटम बोल रहा हूँ, ऐसा समझ लो, न्यूक्लियस की बात ही पकड़ लो। और इससे किसी दूरी पर मेरा इलेक्ट्रॉन था जो धक्के खा रहा था, इसके चारों तरफ चक्कर मार रहा था इलेक्ट्रॉन, ठीक है। और ये इलेक्ट्रॉन, चलो इसकी ऑर्बिट बना लें, ध्यान रखना एलिप्टिकल ऑर्बिट नहीं बनाई जा रही है, ये लेटे हुए प्लेन को दिखाया जा रहा है, इसलिए आपको थोड़ा सा ऐसा दिख रहा है, रियलिटी थोड़ी सी अलग है, मान के चलनी है। इलेक्ट्रॉन को थोड़ा सा पास कर लिया जाए, यहाँ पे अपना इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन है अपना, ठीक है, और ये रिवॉल्व कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। रेडियस है आर, हम याद करो कि जब स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम पढ़ा करते थे और दोनों स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम में दोनों ब्लॉक्स फ्री टू मूव होते थे और दोनों को कंप्रेस करके और आगे धक्का देके रिलीज़ कर दिया जाता था, तो ऐसे समय पे हम सेंटर ऑफ मास पे बैठ के देखा करते थे और सेंटर ऑफ मास पे बैठ के दोनों को ऑब्जर्व करते थे, या फिर एक ब्लॉक पे बैठ के कहते थे कि भैया ऐसा है कि एक ब्लॉक को रेस्ट पे बना लो और उसके बाद दूसरे का रिड्यूस्ड मास लिख लो। तो देखो रिड्यूस्ड मास का फॉर्मूला क्या होता था। अब यहाँ पे हम क्या करें, हम कहें कि विथ रिस्पेक्ट टू न्यूक्लियस चीज़ों को ऑब्जर्व किया जाए और न्यूक्लियस को बना दिया जाए रेस्ट पर, और जैसे ही न्यूक्लियर रेस्ट पर आएगा न्यूक्लियस, वैसे ही इलेक्ट्रॉन की जगह रिड्यूस्ड मास ऑफ इलेक्ट्रॉन लिखना पड़ जाएगा। रिड्यूस्ड मास ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होता है, M one M two upon M one plus M two. This is the value of reduced mass. अब ये जो रिड्यूस्ड मास है ये रिप्लेस करेगा, रिप्लेसेस मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है ना। तो अब कहानी बदल गई, इलेक्ट्रॉन के मास की जगह mass of, uh, reduced mass of electron आ गया। अच्छा, और न्यूक्लियस का मास बाहर में गया, क्यों? क्योंकि हमने उसको रेस्ट पे कंसीडर कर लिया ना, वो इफेक्ट इस रिड्यूस्ड मास में ही कंसीडर हो गया है, ठीक है ना। अच्छा, अब चर्चा करो, देखो क्या आर एन कुछ हुआ करता था, एनथ ऑर्बिट की रेडियस, इसका फॉर्मूला होता था H square by four pi square K, K की value one, one by four pi epsilon naught, ठीक है ना, E square mass of electron into N square by Z, ठीक, ये वैल्यू हो गई। अब इसमें एक काम करो कि जरा आर एन प्राइम लिख कर देखो, ये क्या है, आर एन क्या, आर एन प्राइम क्या है, ये भैया तब का फॉर्मूला है जो हम लोगों ने शुरुआत में निकाला था बोर, अ, मॉडल में, यानी कि तब हमने किसी तरह के न्यूक्लियस के मोशन को कंसीडर नहीं किया था। आर प्राइम क्या है, ये न्यूक्लियस के मोशन को कंसीडर करके बात हो रही है। H square by four pi square, K की वैल्यू के की तरह लिख लो, ठीक, ई स्क्वायर और उसके बाद एन स्क्वायर बाई जेड, और यहाँ लिखा जाएगा मास ऑफ इलेक्ट्रॉन की जगह रिड्यूस्ड मास ऑफ इलेक्ट्रॉन। ये अभी की बात हो गई। चर्चा करते हैं, इसको इक्वेशन ए बोलते हैं, इसको इक्वेशन बी बोलते हैं, और हम कहते हैं कि बी को ए से डिवाइड कर दो। बी को ए से डिवाइड करोगे तो तुम्हारे पास क्या आएगा, तुम्हारे पास आएगा R N prime divided by R N. अब देखो एच स्क्वायर एच स्क्वायर कट गए, कट नहीं है उसमें क्या बुराई, four pi square four pi square cut गया, के से के कट गया, ई स्क्वायर से ई स्क्वायर कट गया, एन स्क्वायर बाई जेड से एन स्क्वायर बाई जेड कट गया। अब मेरे पास जो बचा वो बचा एम ई और म्यू ई। तो वैल्यू किसके बराबर आएगी, चलो लिखते हैं बराबर। देखो इन्वर्स प्रोपोर्शन में है, इन्वर्स प्रोपोर्शन का मतलब क्या हुआ कि मास ऑफ इलेक्ट्रॉन हमारा ऊपर आने वाला है और mass of sorry reduced mass of electron नीचे आने वाला है। तो मैं रिड्यूस्ड मास ऑफ इलेक्ट्रॉन लिख लेता हूँ। इस इक्वेशन से मुझे क्या मिलता है, जरा सा पेज को स्क्रॉल करें।
इस इक्वेशन से मुझे मिलता है R N prime that would be equal to R N times mass of electron divided by reduced mass of electron. मज़ा आ गया भाई। क्या एकदम क्लियर है ये बात? बिल्कुल क्लियर है। एक काम करो, आर एन प्राइम की वैल्यू डालो, 0.53 एंगस्ट्रॉम में है सब कुछ। Mass of electron by reduced mass of electron into N square by Z. ये क्या किया, जो आर एन है उसकी वैल्यू में N square by Z depend करता था कौन सा एटम लिया जा रहा है और कौन सी ऑर्बिट की बात की जा रही है वगैरह वगैरह पर, पर बाकी सारे फैक्टर्स कांस्टेंट हुआ करते थे, उनकी वैल्यू 0.53 एंगस्ट्रॉम आया करती थी। इसी को हम लोग बोर रेडियस बोला करते थे। हाइड्रोजन एटम की फर्स्ट शेल की रेडियस ये हुआ करती थी, वो वैल्यू डाल दी और जो कुछ भी हमारे पास आंसर आ रहा है आर एन प्राइम का, वो आ रहा है बेटा एंगस्ट्रॉम में। कोई दिक्कत वाली बात बिल्कुल नहीं। आपको क्लियर दिखाई दे रहा है ये कि जो एनथ ऑर्बिट, अच्छा देखो ये वैल्यू क्या है, बड़ी है रिड्यूस्ड मास, ठीक, और ये वैल्यू छोटी है तो रेडियस बदल जाएगी, रेडियस चेंजेस, ठीक है ना। अच्छा रेडियस निकाल ली और रेडियस निकालने के बाद अब चर्चा करते हैं वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन की, ठीक है ना। तो वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन की चर्चा कर लो, not an issue in velocity. तो वेलोसिटी वी एन जब आप इसी तरह निकालोगे तो V in N nth orbit आएगी two pi K into Z into E squared by N into H, ये वैल्यू आएगी एनथ ऑर्बिट की वेलोसिटी की, ठीक। अब चर्चा जो वेलोसिटी और रेडियस तो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है जितनी इंपॉर्टेंट एनर्जी है, क्योंकि एनर्जी का ही सारा खेल है। एनर्जी एब्जॉर्ब करना और रेडिएट करना, ये दो ही बातों की तो गुत्थी सुलझाई जा रही है एटॉमिक स्ट्रक्चर में, तभी तो ये कहानी चालू हुई है। तो एनथ ऑर्बिट की एनर्जी जब हम, अ, मोशन ऑफ न्यूक्लियस को कंसीडर नहीं करते थे तो उसकी वैल्यू होती थी two pi square K square Z square E to power four M E mass of electron divided by N square H square. लेकिन जब हम कंसीडर करने लग जाएँगे न्यूक्लियस के मोशन को तो न्यूक्लियस पे बैठकर रिड्यूस्ड मास की कहानी लिखने लग जाएँगे। M N M E divided by N square H square M N plus M E. गौर से देखो लास्ट वाला पार्ट जो लिखा हुआ है वो रिड्यूस मास लिखा हुआ है, ठीक है। अब फिर वही बात, इन दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर दीजिए। डिवाइड करने से क्या मिलेगा? अरे वही मिलेगा जो अभी मिला था। ये, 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 और नीचे वाले नीचे वाले कैंसिल हो गए, माइनस से माइनस भी कैंसिल हो गया, तो आपके पास सिर्फ और सिर्फ रिड्यूस्ड मास की कहानी बची। यानी कि आप ई एन प्राइम को अगर ऊपर रख दें तो जो आपके पास आंसर आएगा वो आएगा E N into डायरेक्ट देखो, ये तो एनर्जी में डायरेक्ट प्रोपोर्शन है, तो हम लिखेंगे reduce mass of electron upon mass of electron. कोई दिक्कत वाली बात बिल्कुल नहीं। अब ई एन की वैल्यू को याद करो, minus thirteen point six electron volt में होता था, Z square by N square लिख दिया करते थे, इसकी वैल्यू बन जाएगी माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स, ठीक, Z square by N square into reduce mass of electron upon mass of electron, और ये सारा कुछ इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। ये बन गया बेटा आपका फॉर्मूला। अब देखो एनर्जी की चर्चा करते हैं कि एनर्जी बढ़ी या घटी, न्यूक्लियस के हिलने डुलने से क्या इफेक्ट आया न्यूक्लियस के हिलने का एनर्जी पर। वैसे तो रेडियस वगैरह से और स्पीड वगैरह से बातें की जा सकती थी, पर वो दोनों का कॉमन इफेक्ट पोटेंशियल और काइनेटिक अपनी एनर्जी का एक्सप्रेशन में आ जाता है, और मेन कहानी एनर्जी की है, इसी के एक्सप्रेशन आपको नहीं भूलने हैं बिल्कुल भी। ठीक, थोड़ा सा इसको गोरा गोरा कर लें ताकि आपको अच्छा अच्छा लगे। ये हो गया भाई। तो देखिए क्या सिस्टम है। मेरे हिसाब से एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन तो कम हो गई, गौर से देखो तो एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन कम हो गई, क्यों? <coughs> सॉरी, कहाँ गया भाई? हाँ देखो, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन छोटी एंटिटी है, रिड्यूस्ड मास ऑफ इलेक्ट्रॉन बड़ी एंटिटी है, और ऐसा होने पर ये जो पूरा फैक्टर है ये वाला, ये वन से बड़ा हो जाएगा। जैसे ही बड़ा होगा तो पूरी न्यूमेरिक वैल्यू बड़ी हो जाएगी, बट यहाँ पर नेगेटिव लगा हुआ है तो इसकी जो रियल वैल्यू है, हम्म, नंबर बड़ा हो जाएगा पर जो वैल्यू है वो छोटी हो जाएगी, तो इलेक्ट्रॉन की एनर्जी थोड़ी सी कम हो जाती है। ठीक, इलेक्ट्रॉन की एनर्जी जितनी हम लोगों ने पहले पढ़ी थी उससे कम हो गई या कम होती है। ठीक है ना, ध्यान रखें, बहुत इंपॉर्टेंट बात थी ये। खैर, चर्चा है एटॉमिक कोलिजन की, ये समझ आ गया ना, ध्यान रखें एनर्जी कम हो गई। अब चर्चा एटॉमिक कोलिजन की। एटॉमिक कोलिजन्स, ये एटॉमिक कोलिजन क्या है? कुछ भी नहीं है। एटॉमिक कोलिजन बहुत सिंपल सी बात है कि, अ, अगर किसी एटम को एक्साइट करना हो, एक्साइट करने के दो तरीके हैं। फोटॉन खिला दीजिए। अच्छा, फोटॉन खिलाने में भी एक प्रॉब्लम है कि मान लो कि कोई एन बराबर एन वन है और कोई एन बराबर एन टू है, और इन दोनों का जो एनर्जी का डिफरेंस है वो डेल्टा ई है। यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन चक्कर मार रहा है, इसके पास एक फोटॉन आया, उसने कहा कि मुझे एब्जॉर्ब कर लो। इलेक्ट्रॉन पूछेगा कि क्या तुम्हारे पास इस डेल्टा ई के बराबर एनर्जी है? तो फोटॉन कहेगा हाँ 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 है है, है। तो इलेक्ट्रॉन उसको एब्जॉर्ब करके ऊपर चला जाएगा। पर अगर वो कह दे कि नहीं नहीं इतनी एनर्जी नहीं, थोड़ी कम है, तो इलेक्ट्रॉन उसको एब्जॉर्ब नहीं करेगा। यानी कि एक्साइट कर पाने के लायक अगर फोटॉन के पास एनर्जी है तब तो, अ, इलेक्ट्रॉन उसको एब्जॉर्ब करता है, वरना नहीं करता। तो इसका मतलब एक तो तरीका ये हो गया कि भाई मान लो कि फोटॉन लायक है, एक्साइट कर दिया, अच्छी बात। दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका है कोलिजन्स के थ्रू। कोलिजन किसके?
आ, कुछ सब एटॉमिक पार्टिकल्स के कोलिजन्स, जैसे न्यूट्रॉन का कोलिजन। न्यूट्रॉन का कोलिजन कहाँ पड़ा है? आपने पढ़ा एक हैवी न्यूक्लियस होता है यूरेनियम 92 235, और इसमें हम लोग एक न्यूट्रॉन की बम्बार्डिंग करा दिया करते हैं और उसके बाद ये कन्वर्ट हो जाता है यूरेनियम 92 236 में, और ये हाईली अनस्टेबल है और इसके बाद इसका फिजन हो जाता है। याद है स्टोरी है। तो सब एटॉमिक पार्टिकल्स के कोलिजन की बात कर रहे हैं। अब इनके थ्रू भी एक्साइट किया जा सकता है, जैसे न्यूट्रॉन का कोलिजन कंसीडर कर लेते हैं, यही स्टैंडर्ड केस है इसलिए ये बोल रहा हूँ बार बार, है ना, वरना कुछ और भी किया जा सकता है, कोई बहुत बड़ा चमत्कार नहीं है इसको पढ़ने में। Collision of neutron with an atom, collision of a neutron with an atom. दूसरी बात यह है कि मैंने एग्जांपल में भले ही आपको याद कराने के लिए यूरेनियम का केस दे दिया, बट आप और हम मिलकर पढ़ रहे हैं बोर मॉडल, तो जो भी एटम हमारे लिए सामने आ रहे हैं those atom are single electron entities, ध्यान रखना। तो फॉर द सिंपल केस, आपको ज़्यादा डिफिकल्टी में कूदने के लिए नहीं कहते हुए हम कहते हैं कि मान लो कि हमारे पास हाइड्रोजन एटम है, हाइड्रोजन एटम है और स्टेशनरी है, मान लो बिल्कुल दौड़ नहीं रहा है, बिल्कुल सिंपल केस लेके चल रहे हैं, ऐसे केसेस होते नहीं हैं, बट चीज़ों को एनालाइज करने के लिए कि हम मोशन ऑफ हाइड्रोजन एटम के इफेक्ट से थोड़ा सा परे हो जाएं और सिर्फ कोलिजन से क्या हो रहा है ये देख लें। ठीक, ये हो गया। यहाँ पे मेरा न्यूट्रॉन है जो उसके इफेक्ट से बहुत दूर है, न्यूट्रॉन, ठीक, और ये आगे की तरफ आ रहा है किसी वी रफ्तार से, ये आ रहा भाई, टकरा जाएगा, बिल्कुल टकरा जाएगा। अच्छा एक बात ध्यान देना कि मैंने इसको स्टेशनरी भी माना और दूसरा ये भी माना है कि अपने ग्राउंड स्टेट में एक्साइटेड नहीं है हाइड्रोजन एटम, ठीक है। अब यहाँ पे दो केस हो जाएंगे, कौन कौन से? कोलिजन आ गया है तो कोलिजन वाले पार्ट से हमें याद है कि कोलिजन दो तरह के पढ़े थे हम लोगों ने, एक परफेक्टली इलास्टिक और एक परफेक्टली इनइलास्टिक। सर इसके बीच का भी तो पढ़ा था, बीच का आएगा तो बताएंगे, चिंता मत करो। बीच का केस इन्हीं से निकल आएगा। यहाँ बहुत स्पेसिफिक बातें होंगी, परफेक्ट इनइलास्टिक कोलिजन होगा या नहीं होगा ये डिसाइड करेगा एनर्जी ऑफ न्यूट्रॉन, ठीक। तो जैसे जैसे आएगा वैसे क्लियर होता जाएगा, चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। देखो हाइड्रोजन एटम के अंदर कौन होता है? होता है एक प्रोटॉन, और ये कौन है भाई? न्यूट्रॉन। क्या दोनों के मास लगभग बराबर है? हाँ लगभग बराबर है। अगर न्यूट्रॉन, अच्छा वैसे तो बच्चा कहेगा नहीं नहीं सर न्यूट्रॉन का मास तो थोड़ा ज़्यादा होता है, बहुत ही कम डिफरेंस होता है। और जो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के मास में डिफरेंस है वो हम लोग न्यूक्लियर फिजिक्स के अंदर कंसीडर करते हैं, Atomic Physics में उसको बहुत ज़्यादा इज्जत नहीं मिलती इस डिफरेंस को। तो हम मान लेते हैं कि mass of neutron is equal to mass of hydrogen atom, क्योंकि हाइड्रोजन एटम के पास है तो सही मायनों में सिर्फ और सिर्फ एक प्रोटॉन ही जो मास क्रिएट कर रहा है, तो दोनों को बराबर मान लेते हैं। यहाँ पर पहला केस निकल कर आता है, let us assume, ये भी लिख देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पर जो पहला केस आता है वो ये है कि परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन, Perfectly elastic collision. Perfectly elastic collision का क्या मतलब है? मतलब ये है कि काइनेटिक एनर्जी भी कंजर्व होगी। अच्छा, इसमें वो ई बराबर वन वाला कंसेप्ट लेके मत चलना गलती से भी, है ना, क्योंकि यहाँ पे वो कंसेप्ट अप्लाई नहीं होते। मैं बताता हूँ क्यों, पर दिमाग में रखना कि वो कोलिजन हुआ, उसके बाद डिफॉर्मेशन हुआ, दोबारा रिफॉर्मेशन हो गया, वो पिक्चर नहीं रखनी यहाँ पे। इतना समझना कि मोमेंटम कंजर्व रहेगा और काइनेटिक एनर्जी भी कंजर्व रहेगी। केस क्या हुआ समझो, केस ये हुआ कि टक्कर हुई, ये न्यूक्लियस है, सॉरी न्यूट्रॉन है, और ये हमारा हाइड्रोजन एटम है। मैं हाइड्रोजन एटम का थोड़ा सा साइज़ बड़ा करके दिखा रहा हूँ क्योंकि उसमें इलेक्ट्रॉन भी शामिल है, बाकी उसका कोई लॉजिक नहीं है, मतलब कोई डिफरेंस नहीं है समझना इस बात को। दोनों के बीच में टक्कर हुई, मैं टक्कर की आवाज़ आवाज़ बना देता हूँ, वैसे आवाज़ बनाने का कोई लॉजिक नहीं है, साउंड वाउंड क्रिएट नहीं होता है, ठीक है, सिर्फ ये दिखावा करने के लिए है कि हाँ भाई थोड़ा अच्छा लगे ये। और मुझे पता है कि जब दो masses, equal masses perfect elastically collide करते हैं, तो याद करो सेंटर ऑफ मास में क्या पढ़ा था कि जो पार्टिकल पहले आ रहा होता है वो रेस्ट पे हो जाता है और जो आगे रेस्ट पर होता है वो उसी वेलोसिटी से चलने लग जाता है। तो अब मेरा जो न्यूक्लियस, ए, सॉरी न्यूट्रॉन है वो रेस्ट पर आ जाएगा और इसी लाइन पर जो मेरा हाइड्रोजन एटम है वो उसी रफ्तार से भागने लग जाएगा जिस रफ्तार से हमारा न्यूक्लियस आया था। मज़ा आ गया यार, ये पढ़ा हुआ है, ध्यान रखना, मतलब इसको प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है। दो बराबर मासेस, एक रेस्ट पे एक मूव कर रहा हो, जब हेड ऑन कोलिजन करेंगे तो हेड ऑन कोलिजन में दूसरा वाला जो मास चल रहा था वो रुक जाएगा और रुका वाला उसी वेलोसिटी से चलने लग जाएगा आगे की तरफ, ठीक है ना। ये तब होता था जब परफेक्ट इलास्टिक कोलिजन होता था और दोनों मासेस बराबर होते थे। एक तो ये हो गया। दूसरे टाइप का कोलिजन ये हो जाएगा कि जब हम ये कंसीडर कर लें कि परफेक्ट इनइलास्टिक कोलिजन है और हम हेड ऑन कोलिजन की बात कर रहे हैं, विशेष ध्यान रखना, we are considering only head on collisions now. तो हेड ऑन कोलिजन हो रहा है परफेक्ट इनइलास्टिक, और सबको पता है कि जब परफेक्ट इनइलास्टिक कोलिजन होता है तो परफेक्ट इनइलास्टिक कोलिजन के अंदर किसी भी प्रकार का, अ, मतलब सबसे ज़्यादा एनर्जी का लॉस होता है, और दूसरी बात वेलोसिटी ऑफ, अ, सेपरेशन जो है वो ज़ीरो हो जाती है। ध्यान रखें इस बात को, velocity of separation becomes zero. और फिर मोमेंटम कंजर्वेशन की बातें करेंगे, एनर्जी कंजर्वेशन की बातें करेंगे, परफेक्ट इनइलास्टिक कोलिजन हो जाएगा। देखो क्या सीन ये है कि पेन कहाँ गया, ये है। न्यूट्रॉन जो है वो वी वेलोसिटी से आ रहा था, हाइड्रोजन एटम जो था वो रेस्ट पर था। सेकेंड केस ये है कि न्यूट्रॉन और हाइड्रोजन एटम दोनों के दोनों किसी वी वन वेलोसिटी से या स्पीड से चलने लग जाएँगे, क्योंकि परफेक्ट इलास्टिक कोलिजन यही है, हेड ऑन कोलिजन बोल दिया है तो चिपक ही जाएँगे। मोमेंटम कंजर्वेशन लगाइए, Momentum conservation. Initial momentum M V naught है ज़ीरो हाइड्रोजन एटम का, final momentum V one velocity और एम प्लस एम हम मान चुके हैं दोनों के मासेस बराबर हैं। ऐसा सॉल्व करने पे आपको मिलेगा वी वन की वैल्यू वी बाई टू, मैंने उसको we not गलती से लिख दिया है, ऊपर we not नहीं लेकर के वी ही लिया हुआ है तो वी ही लेके चलना है, अपने नोटेशन को बार बार चेंज नहीं करना है। वी वन की वैल्यू आ जाएगी वी बाई टू, ठीक है। अच्छा, काइनेटिक एनर्जी भी लगाइए। अच्छा, काइनेटिक एनर्जी कंजर्व नहीं रहेगी, मैं समझना कि कंजर्वेशन लगा रहे हैं, लॉस इन काइनेटिक एनर्जी की बात करो तो डेल्टा ई कितना होगा, तो काइनेटिक एनर्जी का लॉस देखो कितना लिखोगे, E initial minus E final. Sir जी वो तो फाइनल माइनस इनिशियल होता था, अरे निगेटिव मत लो यार, तुम्हें पता तो है ही कि लॉस हो रहा है। Half M V square initial kinetic energy थी, half M plus M into V one का स्क्वायर फाइनल काइनेटिक एनर्जी है, one by two M V square minus one by two two M V square by four, इस टू से इस टू को मार दीजिए, आपके पास बचा half of M V square minus half of M V square into one by two. तो बेसिकली ये इनिशियल काइनेटिक एनर्जी की आधी हो गई, हाफ ऑफ ई इनिशियल, ठीक है। तो आधी काइनेटिक एनर्जी कहाँ गई? बच्चा क्लास में सीधा चिल्लाता है कि सर हीट में, हीट में, क्योंकि अभी तक जितनी भी फिजिक्स पढ़ी है उसमें जहाँ भी एनर्जी का लॉस हो रहा था हम बिना सोचे समझे सीधा बोल देते थे कि हीट में डिसिपेट हो गई, हीट में डिसिपेट हो गई। एटॉमिक लेवल पे हम चीज़ों को हीट में डिसिपेट होता हुआ नहीं देख सकते। क्यों नहीं देख सकते? क्योंकि अगर ऐसा कुछ है तो लैटिस डिफॉर्मेशन, ऐसा कुछ था और ऐसा कुछ, lattice deformation is not possible in atomic level. Neutron के अंदर क्या डिफॉर्मेशन आ रहा है you can not say, hydrogen atom के अंदर क्या डिफॉर्मेशन आ रहा है, लैटिस में क्या चेंज आ रहा है, इसके बारे में आप कोई जानकारी नहीं दे सकते। तो टेम्परेचर का कंसेप्ट जो है वो मॉलिकुलर लेवल तक आकर के, यानी पूरे एक लार्ज अमाउंट ऑफ मॉलिक्यूल्स के एंसेंबल तक आकर रुक जाता है, एटॉमिक लेवल पे वो बातें नहीं जाती। इसलिए जो डेल्टा ई है that is not heat lost, ध्यान रखें इस बात को, ये हीट लॉस करता ही नहीं है, तो गया कहाँ? ये डेल्टा ई कमी तो आई है, ये जो डेल्टा ई है रेदर ये चली गई है एटम को या तो आयनाइज करने में और या तो एक्साइट करने में, spent into exciting the atom. ध्यान रखें एटम को एक्साइट करने में गई है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात भी है कि एटम को एक्साइट करने में ये चीज़ गई है। खैर बहुत अच्छी बात।
अब चर्चा करो, समझो बात को। मान लो कि मेरा हाइड्रोजन एटम था, ग्राउंड स्टेट में था, एनर्जी कितनी थी? Minus thirteen point six electron volt. Second orbit N बराबर टू, यहाँ की एनर्जी कितनी है? Minus three point four electron volt. अच्छा, तो डिफरेंस कितना हुआ एनर्जी का? डिफरेंस हुआ टेन पॉइंट टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट। बहुत अच्छी बात। अब जो एनर्जी का चेंज आ रहा है that is one by four M V square, ये मेरा डेल्टा ई था। अगर ये डेल्टा ई ten point two electron volt के बराबर है तब तो पूरी की पूरी एनर्जी इलेक्ट्रॉन ले लेगा और जंप कर जाएगा हायर एनर्जी स्टेट में, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पर मान लो कि जो डेल्टा ई है वो कम है 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से, तो इलेक्ट्रॉन की तो शर्त ही यही थी कि जब तक इस एनर्जी डिफरेंस के बराबर की एनर्जी नहीं दोगे तब तक एनर्जी एब्जॉर्ब ही नहीं करेंगे। वो या तो किसी एक एनर्जी स्टेट में रहेगा या तो ऊपर वाले एनर्जी स्टेट में रहेगा। इन बिटवीन फॉरबिडन रीजन में इलेक्ट्रॉन रहना नहीं चाहता है। और अगर कोई एनर्जी ऐसी उसको पैकेट दिया जा रहा है जो कि उसको इन बिटवीन किसी फालतू फॉरबिडन प्लेस पे भेजने के काबिल हो, तो इलेक्ट्रॉन उसको एब्जॉर्ब ही नहीं करता। इलेक्ट्रॉन इज़ वेरी सोफिस्टिकेटेड और बहुत ज़्यादा सेलेक्टिव है। फोटॉन के केस में भी यही कर रहा है, यहाँ भी वही कर रहा है। तो अगर मेरी डेल्टा ई 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और ऐसे ही अगर मैं तीसरा शेल ले लूं तो तीसरे शेल की फर्स्ट शेल से एनर्जी का जो डिफरेंस है उसके बराबर अगर हो जाए तो भी एब्जॉर्ब कर लेगा, पर अगर इन बिटवीन कोई एनर्जी का वैल्यू आ रही है तो उसको एब्जॉर्ब नहीं करने वाला। और अगर नहीं करेगा तो क्या होगा? अगर मेरी एनर्जी इससे कम है तो इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्ब नहीं करेगा, एटम एक्साइट नहीं होगा, तो क्या होगा? ये जो एनर्जी का लॉस आया है ये दोनों के दोनों जो पार्टिकल है मेरे, एक न्यूट्रॉन और एक हाइड्रोजन एटम, इनकी काइनेटिक एनर्जी में ही चला जाएगा। अच्छा, मतलब जो चिपक के चल रहे थे वो चिपक के नहीं चलेंगे? हाँ, नहीं चलेंगे। न्यूट्रॉन अलग गति से चलेगा और इसको वी वन बोल दो, इसको वी टू बोल दो, और हाइड्रोजन एटम अलग गति से चलेगा। बहुत बढ़िया, वेलोसिटी बदल जाएगी बिल्कुल। क्या ये परफेक्ट इलास्टिक कोलिजन रह गया? नहीं, ये परफेक्ट इलास्टिक कोलिजन नहीं रह गया। इसी प्रकार ऐसा हो जाए कि ये एन बराबर वन है और ये एन बराबर टू है और ये एन बराबर थ्री है। इतनी एनर्जी दी जा रही है कि इलेक्ट्रॉन जंप करके बस इस लेवल तक आ सकता है, और यहाँ तो कोई लेवल ही नहीं है, तो फॉरबिडन रीजन है। तो इतनी एनर्जी इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्ब करेगा और एक्साइट हो जाएगा एटम, और ये जो एनर्जी है ये एब्जॉर्ब नहीं की जाएगी, और वो एनर्जी कहाँ चली जाएगी? इन दोनों पार्टिकल के काइनेटिक एनर्जी में, और ये रह जाएगा इनइलास्टिक कोलिजन है, but not perfect inelastic collision. ध्यान रखें तो समझे कि परफेक्ट इनइलास्टिक कोलिजन कब होगा और कब परफेक्ट इलास्टिक कोलिजन नहीं होगा। जब एनर्जी एग्जैक्टली, अ, उस डिफरेंस एनर्जीज के डिफरेंस के बराबर होगी, लेवल एनर्जी लेवल के डिफरेंस के बराबर होगी, तो परफेक्ट इनइलास्टिक होगा, वरना नहीं होने वाला। ध्यान रखें इस बात को, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट है, विशेष ध्यान रखें।
ये कोलिजन हो गया भाई हमारा। आसान भी है, कोई बहुत बड़ा चमत्कार नहीं है इस कोलिजन के अंदर देखा जाए तो। हम्म, अगर चर्चा ऐसे करनी हो कि रिकॉयल स्पीड ऑफ एटम, ठीक, एक नया टॉपिक बोलते हैं रिकॉयल स्पीड ऑफ एटम। ये रिकॉयल स्पीड क्या है, तो गन में सुनी थी सर, यहाँ भी सुन लीजिए, गन में सुनी थी तो। देखो रिकॉयल स्पीड है क्या, आ, केस ए बनाता हूँ, ये मेरा एटम है, ठीक, let us consider कि हाइड्रोजन एटम है फॉर सिंप्लिसिटी। इसको मैंने फिक्स कर रखा है। जब मैं फिक्स करता हूँ और ये कोई मान लो कि ये एन बराबर टू में बैठा है, ये टू का मतलब क्या है, सेकंड शेल में। हाँ, सेकंड शेल का मतलब हुआ कि ये आदमी फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में, और जब ये फोटॉन निकालेगा तो ये, अ, first excited state, sorry first, uh, orbit में आ जाएगा, जिसको हम ग्राउंड स्टेट बोलते हैं, वहाँ आ जाएगा। जो फोटॉन निकालेगा उसकी एनर्जी कितनी होगी, एच सी बाई लेमडा, और एच सी बाई लेमडा की एनर्जी कितनी होगी, टेन पॉइंट टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये आपको कैसे पता है, एन बराबर टू, एन बराबर वन, दोनों के एनर्जी माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स और minus three point four electron volt होती है, डिफरेंस निकालोगे यही आएगा। तो जो एनर्जीज का डिफरेंस होता है वही फोटॉन के फॉर्म में निकलता है, नॉट इन स्पेशल केस। लेकिन यहाँ पे मान के चल रहे थे अभी तक कि एटम इज फिक्स्ड। कौन कह रहा है कि एटम फिक्स है, किसने रोक रखा है एटम को? एटम कैन मूव ऑल्सो। तो अगर ये मूव करेगा तो कैसे करेगा? अब हम एटम को ये इजाज़त देते हैं कि अगर आप मूव कर सकते हैं तो प्लीज़ मूव कर जाइए, हम आपको रोकने नहीं वाले हैं। तो हम इसको लिखते हैं फ्री टू मूव। अब फ्री टू मूव में ये साहब जो हैं ये फोटॉन निकालते हैं, ये फोटॉन निकालते हैं, जो फोटॉन का मोमेंटम होने वाला है वो एच बाई लेमडा प्राइम होने वाला है। अच्छा, कुछ और फोटॉन, मतलब फोटॉन निकाल रहे हैं, अच्छी बात है। अच्छा, ये लेमडा प्राइम क्यों कर दिया, पहले वाला क्यों नहीं रखा? बहुत सिंपल लॉजिक है बेटा, पहले नहीं रखा क्योंकि ये जब फिक्स है तो it doesn't gain any kinetic energy. सारी की सारी काइनेटिक एनर्जी कहाँ चली गई, फोटॉन की एनर्जी में। पर अगर ये रिकॉइल हो सकता है तो फोटॉन जा रहा है आगे, तो इसका मोमेंटम भी है आगे, तो according to the law of momentum conservation atom को जाना चाहिए पीछे किसी वीक रिकॉइल वेलोसिटी से। अच्छा, ऊपर क्या मोमेंटम कंजर्व नहीं किया था? हाँ बिल्कुल नहीं किया था, नहीं किया था, इसीलिए तो ये टॉपिक पढ़ रहे हैं। तो गलत पढ़ाया गया था? नहीं, बिल्कुल नहीं, शांत रहो, गलत नहीं पढ़ाया गया था। क्या किया गया था? एटम बहुत हैवी है तो रिकॉइल वेलोसिटी बहुत कम होगी, इसलिए उसको इग्नोर कर दिया गया था। अब हम इग्नोर नहीं कर रहे हैं, अभी बताता हूं क्या कहानी आती है, हम्म, देखते रहिए।
ये रिकॉइल वेलोसिटी हो गई। मोमेंटम कंजर्वेशन लगा के देखिए, मोमेंटम कंजर्वेशन तो ये कहता है अगर मैं हाइड्रोजन के मास को, एटम के मास को एम मान लूँ तो एम इंटू we बराबर एच बाई लेमडा प्राइम, ये होना चाहिए सीधा सीधा, इसमें कोई चमत्कार नहीं है। और फिर एक बात और कि एनर्जी कंजर्वेशन तो हमेशा होल्ड करता है, कहीं एनर्जी का डिसिपेशन हो ही नहीं रहा। तो काइनेटिक एनर्जी किसने गेन करी? एटम ने। अपने फोटॉन के पास कितनी एनर्जी है? H C by lambda prime. ये लेमडा प्राइम इसलिए ले रहा हूँ कि फ्री टू मूव वाला केस ले रहा हूँ। और जो ये काइनेटिक एनर्जी और ये फोटॉन की एनर्जी है वो है कितनी? वो है तो 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर ही। ये कैसे बोल रहे हो कि ये 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर है? सुनना, पहले हम पढ़ रहे थे कि काइनेट किसी तरह की एनर्जी एटम के पास नहीं है, सारी एनर्जी 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है एच सी बाई लेमडा में गई है, फोटॉन में गई है। पर अब फोटॉन के अलावा काइनेटिक एनर्जी हमारे एटम ने भी गेन की है। तो ये 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ही कैसे हुआ? सुनो, इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में था, ग्राउंड स्टेट में आया, तो क्या निकाला उसने? फोटॉन। तो जो एनर्जी का डिफरेंस आया वो फोटॉन में एनर्जी जानी चाहिए थी, हाँ जानी चाहिए थी। वो 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती, हाँ होती। लेकिन अब हमारे काइनेटिक एनर्जी गेन किसने की? एटम ने, हाँ। तो मतलब फोटॉन की एनर्जी का कुछ पार्ट घटेगा और वो एनर्जी कहाँ ट्रांसफर होगी? अपने एटम के पास, क्योंकि एटम ने भी तो एनर्जी गेन की है। और गेन एनर्जी इन एटम और गेन एनर्जी इन फोटॉन को मिला दें तो वो डिफरेंस इन एनर्जी के बराबर, बराबर होना चाहिए, जो कि निकाला गया है। हाँ, तभी तो एनर्जी कंजर्व हो पाएगी। बिल्कुल सत्य बात है। हमारे एटम ने कुछ एनर्जी गेन करी, फोटॉन ने कुछ एनर्जी, कुछ किसी एनर्जी का फोटॉन बना। अब ये बन कहाँ से रहा है? कहीं एनर्जी क्रिएट तो नहीं हो रही है। तो वो जो एनर्जी लेवल का डिफरेंस है, वो एनर्जी लेवल का डिफरेंस से ही तो एटम भी एनर्जी गेन कर रहा है, काइनेटिक एनर्जी, और फोटॉन भी क्रिएट हो रहा है। तो दोनों की एनर्जी जोड़ के उतनी ही तो बननी चाहिए दो एनर्जी लेवल के डिफरेंस की। तो एन बराबर टू से एन बराबर वन के बीच में आने पर यह कहानी हो जाएगी। अच्छा, एक बात और कि मास एटम का बहुत बड़ा है, एम इज वेरी लार्ज. किसके कंपैरिजन में? अगर मैं फोटॉन का, वैसे तो फोटॉन का कोई मास नहीं होता, उसको काइनेटिक मास बोलना फोटॉन का एक मतलब बहुत घटिया सा आइडिया है, लेकिन फिर भी अगर कंपेयर करने पे आओ तो अगर तुम काइनेटिक मास निकालने की कोशिश करो, पी बराबर एच बाई लेमडा फोटॉन के बारे में, तो इसकी वैल्यू हो जाती है एम वी बराबर एच बाई लेमडा। तो we, sorry इसको काटो, एम बराबर H by lambda into V. Photon की चर्चा करो, गौर से देखो, ये बहुत बड़ी क्वांटिटी है और ये बहुत छोटी क्वांटिटी है। तो जो मास निकल के आता है फोटॉन का, hypothetical mass, not exactly real mass नहीं है, वो बहुत छोटा निकल के आता है। तो एटम के कंपैरिजन में फोटॉन का मास बहुत ही नन्ना जरा सा है। तो काइनेटिक एनर्जी कितनी गेन करेगा हमारा एटम? तो kinetic energy gained by atom is very small. क्यों भाई? एक बहुत बड़ा पत्थर हो जाके उस पर घुसा मार दो, अपनी उंगलियां टूट जाएंगी, वो हिलेगा भी नहीं। तो हैवी मास होने की वजह से वो बहुत ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी स्पीड गेन नहीं करता, जिसकी वजह से हम इस फोटॉन की एनर्जी के कंपैरिजन में इन भाई साहब को उड़ा देते हैं। अब रियलिटी देखो, यहाँ से अप्रॉक्सीमेशंस आ गए हैं। जैसे ही S C by lambda prime बराबर two, ten point two electron volt हुआ, वैसे ही ये ऊपर वाली कहानी के लगभग लगभग बराबर हो गया। अब समझ आया कि ऐसा क्यों किया था कि ऊपर माना ही नहीं था पूरे चैप्टर के अंदर। अब गौर से देखो, H by lambda prime बराबर 10.2 by C electron volt. Clear है मेरी बात? हाँ बिल्कुल, तो बहुत आसान है। आगे देखिए, एच बाई लेमडा प्राइम की जो वैल्यू है वो तो एम वी के बराबर है, मोमेंटम कंजर्वेशन वाली इक्वेशन से ही लिखा था हम लोगों ने। और ये वैल्यू तो हमने जो लिखी वो लिखी 10.2 divided by C electron volt. बिल्कुल सही बात है। यहाँ से वी की वैल्यू क्या आ गई, 10.2 divided by M into C, ये स्पीड आ गई भाई। अब कहानी ऊपर की इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है 10.2 की, और नीचे किलोग्राम में ले लीजिए मास, और सी की स्पीड मीटर पर सेकंड में ले लीजिए, तो फिर ये प्रॉब्लमेटिक कहानी आ जाएगी कि पहले यूनिट बनाइए, यूनिट सुधारिए इसकी, और उसके बाद वैल्यू लिखिए। खैर 10.2, अ, kilogram metre per second square, ये इसकी यूनिट बन गई है। मैं इसको ऐसे लिख देता हूँ, electron volt divided by kilograms metre per second, ये बन गई। इसी में आंसर लिख दीजिए, क्या बुराई है। ये हो गई भाई रिकॉइल स्पीड, याद रह जाएगी, रहनी चाहिए। कहानी का अंत होता हुआ आज के लेक्चर का लगभग लगभग हम, अ, अंत पे आ चुके हैं, और अब कुछ बेसिक घटिया सवाल ही हैं, कोई ऐसा सच बहुत चमत्कारी सवाल नहीं है। हाँ, एक सवाल है जो पहले बहुत पूछा जाता था, इंपॉर्टेंट भी माना जाता है और डिस्कशन का हिस्सा है, तो मैं एक सवाल के तौर पे आपको लिख देता हूँ कि एक्सप्लेन करो कि जितने भी हाइड्रोजन एटम्स हैं एट रूम टेम्परेचर, वो सारे के सारे ग्राउंड स्टेट में ही रहते हैं, are in ground state. Why, क्यों? सुनो भाई, ग्राउंड स्टेट में रहते हैं उसका कारण है कि एटम के पास जो भी एनर्जी है या मॉलिक्यूल्स के पास जो भी एनर्जी है, हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल्स के पास, वो काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस से दी जा सकती है, जो कि थर्मल एनर्जी होती है, and that is three by two K T. मैं एटम की बात करने लगा हूँ इसलिए थ्री बाई टू लिख दिया है, ठीक। और जहाँ पे के की वैल्यू जो है वो बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है, and that is one point three eight into ten raise to minus twenty three joule per kelvin. कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं, सिंपल है, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है। और यहाँ पे जो टी है टेम्परेचर को केल्विन में लिया गया है, डिग्री सेल्सियस में नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर मैं रूम टेम्परेचर की बात करूँ तो रूम टेम्परेचर जो है वो 20 25 30 डिग्री सेल्सियस के आसपास, और उसको केल्विन में कन्वर्ट करें तो वो समवेयर अराउंड 300 केल्विन ही आता है, 300 केल्विन ही आया। Do not get confuse, 300 kelvin ये तो थोड़ा कम थोड़ा ज़्यादा इस तरह की वैल्यू हो सकती है। हम 300 एक आइडिया पकड़ के चल रहे हैं, कोई ऐसा 60-70 डिग्री सेल्सियस पे तो हम नहीं जीते। तो काइनेटिक एनर्जी की जो वैल्यू है that becomes three by two into one point three eight into ten raise to minus twenty three into three hundred. आप इसको सॉल्व कर लीजिए। सॉल्व करने पे वैल्यू जो है वो रटी रटाई होनी चाहिए कि ten to power minus twenty one joule के आसपास आती है। इसको आप इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट कर लीजिए। ये वैल्यू एग्जैक्टली याद होनी चाहिए कि zero point zero four electron volt होती है। अब जो काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन, या फिर ये कह लो कि एनर्जी ऑफ एटम आ गई या इलेक्ट्रॉन आ गई, वो इतनी आ गई है। तो जितनी एनर्जी वो टेम्परेचर की वजह से गेन कर सकते हैं वो इतनी ही कर सकते हैं। एन बराबर वन से एन बराबर टू जाने के लिए, पहला ही ट्रांजिशन करने के लिए 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी चाहिए, और रूम टेम्परेचर पे टेम्परेचर इसको सिर्फ और सिर्फ 0.04 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी दे रहा है। Hence the room temperature, uh, kinetic energy of thermal energy, we would say कि वो उसको इतनी सफिशिएंट एनर्जी दे ही नहीं सकती कि वो एक्साइट हो जाए। इसलिए रूम टेम्परेचर्स पे हाइड्रोजन एटम जो होते हैं वो सारे के सारे ग्राउंड स्टेट में हुआ करते हैं। क्लियर है? ये एक अच्छा सवाल है, कंसेप्चुअल है। बाकी अगर तुम सवालों को देखो तो कुछ भी नहीं है। एनर्जी, अ, सेकंड से थर्ड में आने पे कितनी एनर्जी देनी पड़ेगी, फोर्थ से सेकंड पे आएगा तो क्या फोर, अ, लेमडा निकलेगा, इस तरह की ड्रामेबाजी पूछी जाती है, एकदम कूड़ा है ना, रद्दी चीज़ें। तो एज सच कोई बहुत डिफिकल्ट टॉपिक नहीं है। सारी कहानी आज की ख़त्म होती है और जो ख़त्म होती है यहाँ पर रोक देते हैं इसको। अगले इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे एक्सरेज। तब तक के लिए, अ, थैंक यू।